कि आज दिनांग 25-11 को अयोध्या में भक्तमल की बगिया में एक आयोजन किया गया है जो वीएच्पी और आरेसेस द्वारत ने एक तुरूप से किया गया है तो आज जानकारिय नुसार इस समय दिनके एक बज़ रहे हैं इस समय करीब सक्तर से पच्छसर हज़ार की भी भक्तमल की बगिया में है और वहाँ पर वीएच्पी और आरेसेस के जो उनके प्रवप्ता लोग हैं वो बात कर रहे हैं अपने अपने की बात कर रहे हैं किसी प्रकार से कानून विवस्ता की कोई स्थिती अब तक कूप रभावीत होने की शूचना नहीं है बहुत प्रभावीत तोर पर डिप्लॉइमेंट किया गया है जैसा आप अवगत हैं अईध्या में कोज जोन्स में बाटा गया है सेक्यूर्टी स्कीम जो उध्या की है वो लागू है और इस समय रेड जोन और यलो जोन दो मुखत है वहाँ के सेक्यूर्टी जोन है और जिसमें एक स्कील ऑफ डिप्लॉइमेंट जो नहित है वहाँ के स्वरक्षा व्यस्ता के अनुसार उसका पूरी तरह के से पालन किया जा रहा है मानने उस्तमने आले मानने उचने आले कि जो भी डिधर्ण देश है उनका अक्षर्षय अनुपालन करने के लिए राजसरकार और राज की पुलिस और प्रशास्निक तंत्र पूरी तरह से कटिबक है और किसी भी प्रकार में कोई नई परिपाटी कोई नई व्यवस्ता जो करने का जो कि प्रयास करेगा उसको हम रूकेगे आप जानते हैं कि मैटर सुप५्रीम कोट में विचार अधीन है और स्टेटर को में बंटेन करने का आदेश है उसको इंप्लिमेंट करने का पूरा ताइत राजसरकार पुलिस और प्रशास्तिक परियृका दोखा है उसका हम लोग निर्वान कर रहे हैं। साथ ही साथ भारी संट्रया में CAPF का बल, TAC का बल, हमारे ATS के कमांडोज हैं, ड्रोन कैमरास का उप्योग हो रहा है भीर का असेस्मेंट करने के लिए जैसा अपगत हैं कि 13 पार्किंग स्थल नियत किये गए हैं और अब तक प्राज जानतारी अनुसार करीब 2,000 बसें विबिन जगाउं से उध्या आ चुकी हैं जिनको इन 13 पार्किंग स्थलों में